तो चलिए यहाँ पर बात करेंगे इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच थर्ड और निर्णायक मुकाबला जो खेला जाएगा। जो भी टीम विन करेगी यहाँ पर वो सीरीज को विन कर जाएगी और इंडिया के विन करने के चांस यहाँ पर काफ़ी अधिक दिखाई दे रहा है। जिस तरह से चूक हुई यहाँ पर इंडिया की गेंदबाजों से, आशा करते हैं इस तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में चूक नहीं करेंगे, अच्छी गेंदबाजी करेंगे और इंडिया वन साइडेड विन करके आएंगे। तो दोनों टीमों में हम लोग देखेंगे क्यों कुशल मेंडिस के ऊपर मैं फिर से रिस्क लेने वाला हूँ, क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कुशल मेंडिस बेहतर नहीं करेंगे और पाथुम निशंका फिर से मैं उनके ऊपर भरोसा जताऊंगा जो कि इनसे पहले काफ़ी बढ़िया फॉर्म में थे और दोनों टी ट्वेंटी मुकाबले में ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए थे। तो आशा करते हैं इस मुकाबले में वो बेहतर करेंगे। सारा कुछ देखेंगे, ट्रम्प कार्ड प्लेयर जो जीएल के लिए सबसे बेहतर हो सकता है उनके ऊपर बात करेंगे। लेकिन दोस्तों अगर यदि आप इस मुकाबले को जो नए लोग खेलना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर मिलेगी फाइनल टीम जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है। तो दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देख रहे होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा, इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। ब्लू वाले पे क्लिक करना है, क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल टीम जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। एक चीज़ मेरे भाई, हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों ऑलरेडी दो टी ट्वेंटी मुकाबला जो खेला जा चुका है उसमें हम लोगों ने क्या देखा क्या सीखा उनके ऊपर बात करेंगे। यह मुकाबला राजकोट के ऊपर खेला जाएगा। देखा जाए तो स्पिन अटैक जो है वो जो टीम पहले गेंदबाजी करे उनको ज़्यादा मदद मिल रहा है, जो कि आमतौर पे हम लोग देखते हैं कि सेकंड गेंदबाजी वाले को मिलते हैं। तो क्या स्पिन का फिर से जलवा होने वाले हैं और रन काफ़ी सारा बनेंगे, तो इंडिया के पीछे ऐसा तो होगा। पहले फर्स्ट टी ट्वेंटी मुकाबले में इंडिया ने बल्लेबाजी की, खास बल्लेबाजी नहीं की, हालांकि निचले क्रम पे आके दीपक हुड्डा अक्षर पटेल ने जरूर अच्छी पारी खेली, लेकिन इंडिया के बल्लेबाजी फ्लॉप ही माना जाएगा। हालांकि उनकी गेंदबाजी उतना भी बेहतर नहीं रहा, लेकिन एक कायदे कानून के तहत इन लोगों ने गेंदबाजी किया, एक अच्छे इकोनॉमी के तहत, इस वजह से इंडिया को ज़्यादा बड़ा स्कोर खड़ा करने नहीं दिया। लेकिन दुर्भाग्य तरीका से श्रीलंका जरूर हार गई, लेकिन ऐसा लग रहा था कि श्रीलंका विन कर जाएगी। इनके तरफ भी देखा जाए कोई खास ज़्यादा तो नहीं कर पाए, कुशल मेंडिस स्ट्रगल जरूर कर रहे थे। सनका ने यहाँ पर 45 रन की ताबड़तोड़ पारी खेली, जिस तरह के इनका फॉर्म है वैसा खेला। हसरंगा ज़्यादा बल्लेबाजी इनको आता नहीं, ऑफ साइड इनका कवर कर लिया जाए तो मुश्किलें आती है। फिर भी इन्होंने 10 पे कैच खेला, अटैकिंग खेलते सी करुणारत्ने ऐसा लग रहा था मैच को विन करवा देंगे। हालांकि अक्षर की अच्छी गेंदबाजी की बदौलत 2 रनों से इन्हें हार का सामना करना पड़ा। इंडिया की तरफ से शुभम मावी के बल पर हम लोगों ने फर्स्ट मुकाबले वन साइडेड विन किए थे, इनका सिलेक्शन काफ़ी कम था, 4 विकेट ले गए। यू मलिक हम लोगों की टीम पे थे, हर्षल पटेल नहीं थे, फिर भी ज़्यादा कुछ बिगड़ा नहीं था। दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबला जैसे देखा जाए तो यहाँ पर कुशल मेंडिस का फॉर्म बहुत खराब था, लेकिन अर्शदीप सिंह ने इतने उनके फॉर्म को सुधारा कि क्या बताऊं। अर्शदीप सिंह की गंदा से गंदा गेंदबाजी आप मान सकते हो, वर्ल्ड कप खेल के आ रहे हैं, थोड़ा सा भी तवज्जो नहीं दिया कि मैच में किस प्रकार से गेंदबाजी करना चाहिए। और लोगों बल्लेबाजों, जो युवा बल्लेबाज है शुभम मावी, इन लोगों को बताना चाहिए था, लेकिन उन्होंने खुद इतने रन लुटाए, इतनी गंदी गेंदबाजी की कि India को हराया हराया हम लोगों को अभी टीम गड़बड़ करने में ए सिंह का ही हाथ था। तो कुशल मेंडिस बावन खेले, लेकिन आशा करते हैं इस बार ज़्यादा गंदा गेंदबाजी नहीं करेंगे और ये सस्ते में चले जाएंगे। पाथुम निशंका हमेशा से मैं इनको कहता हूँ कि बेस्ट बल्लेबाज है, इनका देखो दो हज़ार बाईस में काफ़ी ज़्यादा श्रीलंका के लिए टी ट्वेंटी में रन मारे हैं, तो काफ़ी बढ़िया। बी राजपक्षा को थोड़ा सा ऊपर भेजा गया क्योंकि ओपनिंग साझेदारी अच्छा रही कि हार्ड हिटिंग करेंगे, लेकिन हार्ड हिटिंग करने में नाकामयाब रही क्योंकि India की गेंदबाजी अच्छी रही। तो बी राजपक्षा की बात की जाए, ये थोड़ा नीचे बल्लेबाजी के लिए आमतौर पर आती हैं। असलंका ठीक ठाक इन्होंने बल्लेबाजी किया, जिस तरह से देखा जाए चार छक्के जड़े, लेकिन इनका फॉर्म उतना बेहतर नहीं, फिर भी जीएल पे आप ट्राई कर सकते हो। धनंजय डी सिल्वा से पार्ट टाइम गेंदबाजी नहीं कराया जा रहा, इस वजह से आप इनके ऊपर ज़्यादा भरोसा जताना नहीं चाहिए। डी सनका एक ऐसा बल्लेबाज है, किसी भी स्थिति में ये बड़े छक्के चौके जड़ सकते हैं और विपरीत परिस्थिति से निकाल सकते हैं। डब्ल्यू हसरंगा बल्लेबाजी क्या करेंगे नहीं करेंगे कहना मुश्किल, ज़्यादा इनको बल्लेबाजी आता नहीं, हालांकि गेंदबाज काफ़ी बढ़िया है, लेकिन लास्ट ओवर में इनसे तीन ही ओवर कराया गया। कुछ ऐसा है जो हम लोगों को लक साथ नहीं दे रहा, इस वजह से थोड़ा लॉस का कारण भी बन रहा था। हम लोगों का कैप्टन था डब्ल्यू हसरंगा, लास्ट ओवर आते दो तीन विकेट ले जाते, वन साइडेड विन होता, हालांकि एवरेज गया। सी करुणारत्ने चार ओवर तो कर रहे हैं और बल्लेबाजी इनको आता, सूझबूझ भरी बल्लेबाजी कर लेते हैं, तो सी करुणारत्ने इंपॉर्टेंट होना चाहिए। India की तरफ से गेंदबाजी अक्षर पटेल हमेशा से टी ट्वेंटी में इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया रहा, वर्ल्ड कप ले लो, एशिया कप ले लो, सब में इन्होंने अच्छी गेंदबाजी की। हालांकि चहल यहाँ पर एक विकेट जरूर ले गए, इनका फॉर्म कुछ खास है नहीं। यू मलिक गुच्छे में विकेट लेने की संभावना रहते हैं, हालांकि ये गेंदबाज हमेशा महंगा India के लिए साबित होगा, लेकिन ये आमतौर पे जब चाहे India को विकेटें भी दिला सकता है। ये सिंह गंदा गेंदबाजी किया, लेकिन फिर भी जीएल के लिए कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन होने वाला है। तो इन सब के ऊपर थोड़ा सा हम लोगों को भरोसा जताना चाहिए। India पहले बल्लेबाजी किया, सूर्य कुमार यादव सूझबूझ पर इक्यावन रन की पारी खेली। अक्षर का आतिशी पारी, ऐसा लग रहा था India विन कर जाएगी, लेकिन दुर्भाग्य तरीका से यहाँ पर India को हार का सामना करना पड़ा। नहीं तो ऊपरी क्रम देखोगे तो वन साइडेड India हार जाती, लेकिन यहाँ पर सूर्य कुमार यादव और अक्षर पटेल ने अच्छी खासी लड़ाई की। अंत पे शुभम मावी ने भी इनको अच्छा बखूबी निभाया, आगे टीम को बढ़ाया, लेकिन दुर्भाग्य तरीका से India को सोलह रनों से हार का सामना करना पड़ा। लेकिन ऐसा लग रहा था कि India आउट नहीं होती तो ये सोलह रन भी बन सकता था, लेकिन अक्षर का विकेट यहाँ पर भारी पड़ गया था। गेंदबाजी इनकी अच्छी रही। डी मधुशंका जो कि आमतौर पे डेथ ओवर में गेंदबाजी करते, दो विकेटें ले गए। कसुन रजिता फर्स्ट मुकाबले में जिस तरह से इनकी पिटाई पड़ी, सेकंड मुकाबले में बहुत ही अंतर दिखाई दिया और अच्छी गेंदबाजी करके दो विकेट ले गए। सी करुणारत्ने एक विकेट थोड़ा महंगा साबित हुआ। डब्ल्यू हसरंगा को इतनी पिटाई पड़ी, अक्षर पटेल ने तीसरा ओवर पे जबरदस्त इनको हैट्रिक छक्का जड़ा था और ये चौथा ओवर नहीं आए, जिनका नुकसान हम लोगों को करना पड़ा।
महेश तीक्षणा काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं जब ये ओवर करने के लिए आते हैं पावर प्ले में, और वो ऐसे जगह आते हैं जहाँ पर विकेट गिरने के चांस रहते हैं, तो महेश तीक्षणा फिर से इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। डी सन का पार्ट टाइम गेंदबाजी किया, क्या इस मुकाबले में कर पाएंगे? कोई बॉलर अगर ज़्यादा पिटाई पड़ता है, किन्हीं को दिक्कतें आती हैं तो उनका भरपाई तो डी का करेंगे, और बल्लेबाज का मालिक है तो ये तो हम लोगों को मानना पड़ेगा। तो मेरे भाई चलिए सीधे कॉम्बिनेशन पे बात करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहां पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूं, वो भी बेहतर तरीका से। दोस्तों दो विकेट कीपर की बात की जाए तो कुशल मेंडिस को आप लोग ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं एक विकेट कीपर ईशान किशन के ऊपर जा रहा हूँ। कुशल मेंडिस हमारा मानना है कि इस पर हमें रिस्क लेना चाहिए, सस्ते पे जाना चाहिए, गया तो सही है, नहीं गया तो लॉस होगा, ये तय है। पाथुम निशंका फिर से हमारा बेस्ट चॉइस होना चाहिए, डी का को पिक किया हूँ। अब देखो शुभमन गिल, शुभमन गिल को मैं फिर से ट्राई करने का प्रयास कर रहा हूँ, किन के जगह ट्राई करूँ, लेकिन शुभमन गिल हमारे टीम पे फिर से होंगे। हालांकि दोनों मैच में ये फ्लॉप साबित हुए, लेकिन फिर भी इनके ऊपर भरोसा है, क्योंकि डोमेस्टिक में जिस तरह से इन्होंने रन बनाए हैं, आईपीएल में रन बनाए हैं, तो भरोसा तो बनता है। हालांकि तीन यहाँ पर गेंदबाज मैंने हार्दिक सॉरी यहाँ पर ऑलराउंडर मैंने पिक किया, हार्दिक पांड्या, डब्लू हसरंगा, अक्षर पटेल, तीनों को पिक करना भी चाहिए। ए सिंह, महेश तीक्षणा, यू मलिक, शुभम मावी। अब यहाँ पर देखो शुभमन गिल को मैं किन के जगह ट्राई कर सकता हूँ। अब अगर यदि मुझे लगा तो मैं यहाँ पर शुभम मावी या ए सिंह में से किसी एक को ड्रॉप करूँगा और सीधे तौर पे यहाँ पर मैं शुभमन गिल को यहाँ पर पिक कर लूँगा। तो वो टॉस के बाद पता चलेगा किस प्रकार का पिच है, किस प्रकार गेंदबाजों को मदद ज़्यादा है, स्पिन को या फास्ट को, तो सारा कुछ देखेंगे और एक बेहतर टीम बनाने का प्रयास करेंगे। लेकिन दोस्तों कैप्टन वाइस की बात किया तो कैप्टन वाइस निश्चित तौर पे यहाँ पर कौन होना चाहिए बेस्ट। तो देखो अगर यदि India पहले गेंदबाजी करे तो जीएल के लिए रिस्की में ए सिंह होगा कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट। वैसे सूर्य कुमार यादव से बेहतर कोई कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट नहीं होना चाहिए। India पहले बल्लेबाजी करेगा तो हमारा कैप्टन हो जाएगा हार्दिक पांड्या, वीसी हमारा सूर्य कुमार यादव या फिर डब्लू हसरंगा के ऊपर जा सकता हूं, लेकिन वैसे सूर्य कुमार यादव के ऊपर ही जाना चाहिए। तो दोस्तों फिलहाल के लिए आप ये team सेव करके रख लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा कहाँ, अपने Telegram channel Domestic Playing11 पे। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ।